सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Tech Gyan Pitara में फिर से एक बार। दोस्तों फिर से मैं एक अच्छे टॉपिक और एक बहुत बढ़िया कंटेंट के साथ मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं। आप लोग में से बहुत लोगों ने मेरे से पूछा है सर poe switch क्या होता है, giga switch क्या होता है और normal switch क्या होते हैं सर। तो मैं आज इस वीडियो में आपको मैं हर एक वो चीज बताऊंगा normal switch के बारे में, poe switch के बारे में और giga switch के बारे में और आपके फाइबर switch के बारे में, हर एक वो चीज बताऊंगा जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों जब भी आप ip camera install करते हो तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होता है वो है आपका poe switch या normal switch या giga switch, ठीक है। इनमें से कोई ना कोई switch आप कभी ना कभी यूज किए होंगे, कहीं आप ip camera install करते हो या आपके घर में कहीं ip camera install हुआ होगा तो इस टाइप के switch आपके घरों में लगे होंगे। तो ये सभी सभी स्विचों में क्या अंतर होता है, क्या सिमिलैरिटी होती है, इस वीडियो में मैं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको एकदम साफ सुथरे शब्दों में समझाने वाला हूं, वो भी हिंदी में एकदम प्रैक्टिकल तरीके से बताऊंगा दोस्तों, यदि लाइव आपको समझाने वाला हूं। तो वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो को देखना है। और वीडियो को देखते समय क्या करना बोला हूं मैं, सबसे पहले लाइक करना है। दोस्तों बहुत मेहनत लगता है यार वीडियोस बनाने में, तो वीडियो को लाइक जरूर करना है। आप कुछ करें या ना करें, लाइक जरूर करना है और कमेंट करना है कि वीडियो आपको कैसा लगता है, कुछ सजेशन आपके है, और कमेंट करिए कि आगे आगे आप कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, कौन से टॉपिक पे मैं वीडियो बनाऊं, उसका भी सजेशन मुझे कमेंट पे आप लिख के भेजिए। कहें कहीं आप नए विजिटर है, नए पहली बार हमारे चैनल पे आए तो आप हमा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो। कहीं आप cctv कैमरे से रिलेटेड कुछ जानना चाहते हैं भविष्य में तो सब्सक्राइब करके रख लो हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबा लो, ताकि कोई भी इस टाइप के वीडियो मैं इंटरेस्टिंग वीडियो जब डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आए और फटाक से आप उस वीडियो को एंजॉय कर सको, जैसे इस वीडियो को आप एंजॉय कर रहे हो। तो दोस्तों सबसे पहले आप वीडियो को लाइक करिए, लाइक करिए, मैं फाइव लाइक करिए, मैं पांच गिनती गिनता हूं, एक दो तीन चार और पांच। आपने लाइक कर दिया होगा वीडियो को। चलिए दोस्तों फटाफट अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लाइक कर दिए ना, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं डिस्कस करता हूं एक normal switch जो हम पहले यूज किया करते थे घरों में। आज भी आपके घरों में इस टाइप के switch लगे होंगे। ये भी हंड्रेड एमबीपीएस वाला switch है, ठीक है। इस टाइप का switch का जब आप यूज करते हो आईपी कैमरे में, ये ip camera है आपका, आईपी कैमरे में इस टाइप का दो चीज आपको मिल जाता है। एक तो आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर्स लगाने का ऑप्शन मिल जाता है, फीमेल मिल जाता है, और एक पावर का फीमेल भी मिलता है। देखिए दो पॉइंट मिलता है आपको हमेशा, हर एक आईपी कैमरे में दो पॉइंट मिलेगा आपको, एक पावर के लिए और एक poe और एक आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर के लिए, इंटरनेट का जो कनेक्टर रहता है उसको, उस चीज के लिए।
ठीक है, यहाँ पे इंटरनेट का कनेक्टर लग जाता है, ठीक है। तो इस टाइप का आपको दो चीज मिलता है, ठीक है। कहीं आप normal switch यूज करते हैं, ठीक है, normal switch आप यूज करते हैं तो आप switch से यहाँ पे कनेक्टिविटी जब करते हैं तो आपको अलग से कैमरे को पावर देना पड़ता है। हेलो, समझ में आ रहा है? ध्यान से देखिए मैं क्या बता रहा हूं, ध्यान से। जब आप normal switch का यूज करते हैं PoE ip camera start करने के लिए, तो आईपी कैमरे को अलग से आपको पावर एडाप्टर के थ्रू या पावर सप्लाई के थ्रू, जैसा आप एसडी में देते हैं सभी कैमरे को पावर, वैसा आपको आईपी कैमरे के लिए भी पावर देना पड़ेगा, तब आप normal switch को यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब कहां पे कौन सा switch यूज करना है, मैंने एक बहुत जबरदस्त वीडियो बना के रखा था, अपलोड किया हुआ है मैंने पहले, वो वीडियो को देख लेना। देखिए मैं यहाँ पे स्क्रीन पे उसका फोटो डाल दिया हूं, ये वाला वीडियो कहीं आप देख लोगे तो इसके एमबीपीएस के बारे में समझ में आ जाएगा, कितने एमबीपीएस सपोर्ट करता है, इस कितने एमबीपीएस के switch में कितने आईपी कैमरे लगा सकते हैं, ये सब चीजें मैं बताया हूं। इस वीडियो में मैं वही चीज बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, मजा नहीं आएगा देखने में, ठीक है। तो वो वाला वीडियो का मैं लिंक नीचे दे दूंगा, तो उसको वहां पे जाके डिस्क्रिप्शन में जाके देख लिया करो, बहुत सारे लिंक रहते हैं वहां से, आप कुछ सामान भी खरीद सकते हो, बहुत सारे लिंक रहते हैं परचेसिंग का, और बहुत सारे वीडियो का लिंक भी रहता है डिस्क्रिप्शन में, तो वहां पे आप चेक कर लीजिए, ठीक है। तो नॉर्मल जब switch आप यूज करते हैं आईपी कैमरे के लिए तो आपको वहां पे पावर अलग से देना रहता है, इसीलिए यहाँ पे एक आरजे फोर्टी फाइव कनेक्टर का रहता है फीमेल और एक पावर का फीमेल, तो यहाँ पे पावर एडाप्टर के थ्रू या पावर सप्लाई के थ्रू आप यहाँ पे पावर देते हैं। समझ में आया? ये normal switch 100 एमबीपीएस का। उसी में एक नया इंट्रोड्यूस हुआ था हमारे कैमरों के लिए, पहले भी था poe switch, बट इस टाइप के poe switch नहीं आते थे पहले। अभी जो आते हैं चार आठ सोलह बत्तीस चौसठ जीबी चौसठ पोर्ट तक का आपका poe switch आता है। poe switch का क्या मतलब होता है, देखिए इसका मैं मॉडल नंबर जो ये poe switch का मैं बता रहा हूं, ये तो giga है, ये वाला, ये हंड्रेड एमबीपीएस वाला, देखिए यहां पे लिखा है टेन बाई हंड्रेड। इसका स्क्रीन में इसका मैं मॉडल नंबर और इसका फोटो डाल दे रहा हूं तो आपको समझ में आ जाएगा ये हंड्रेड एमबीपीएस। इसका भी मैं देखिए ये normal switch का भी मैं मॉडल नंबर आपको डाल देता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये भी हंड्रेड एमबीपीएस वाला switch है, ये भी हंड्रेड एमबीपीएस वाला switch है, ठीक है। बट इसमें क्या खासियत है दोस्तों, ये PoE अनेबल्ड है, ये PoE switch है। आया समझ में? PoE का मतलब क्या होता है पता है? Power over Ethernet. Power over Ethernet का मतलब इंटरनेट केबल से आपका वीडियो के सिग्नल इनकमिंग और आउटगोइंग तो होगा, उसके साथ साथ उसी वायर में, सिंगल वायर में, इसी, इसी पोर्ट में आपको आप पावर भी चले जाएगा और इसी पोर्ट से आप इनपुट और आउटपुट ले लोगे वीडियो का सिग्नल का। तो इस पावर का जो फीमेल का कोई भी जरूरत नहीं रहता है, सिर्फ एक इंटरनेट के वायर से हम कैमरे को स्टार्ट कर लेते हैं। जैसे कि मेरे सभी वीडियो में मैंने आपको बताया है और जो वीडियो का नीचे लिंक दूंगा मैं, उस वीडियो में बहुत जबरदस्त तरीके से समझाया हूं मैं, ठीक है।
एक सिंगल इंटरनेट के केबल से आप डायरेक्ट यहाँ पे वीडियो कैमरा चला सकते हैं बिना किसी पावर के, क्योंकि पावर इसी स्विच के थ्रू जाता है। अब इसकी लिमिटेशन क्या है, power over ethernet normal switch है दोस्तों, ये 100 एमबीपीएस का स्विच है। देखिए यहाँ पे लिखा है 100 एमबीपीएस का स्विच, ठीक है। अब जहां पे ज्यादा कैमरा लगाना है, जहां पे ज्यादा कैमरा लगाना है आपको, मान के चलो आपको 100 कैमरे, 50 कैमरे, ऐसे क्या, ऐसा पूरा प्रोजेक्ट है आपका, वहां पे आपको काम आता है आपका नया giga switch. देखिए यहां पे लिखा होगा गीगाबाइट poe switch और 2 giga अपलिंक, ठीक है, आया समझ में? तो ये giga switch है। giga switch क्या होता है, सीधी सी बात, इसमें एमबीपीएस ज्यादा रहता है। देखिए इसकी बैंडविड्थ बहुत ज्यादा रहती है, 1000 एमबीपीएस की बैंडविड्थ होती है और इसकी 100 एमबीपीएस की, और ये normal switch की भी 100 एमबीपीएस की बैंडविड्थ होती है, ठीक है। बैंडविड्थ क्या होता है वो वीडियो में बहुत अच्छे समझाया, वो वीडियो चेक कर लेना, ठीक है। तो normal switch, poe switch और giga switch समझ में आया। normal switch से आप जब ip camera कनेक्ट करेंगे तो आपको पावर देना रहेगा। poe switch से जब आप कनेक्ट करेंगे तो किसी भी प्रकार का कोई पावर सप्लाई यूज करने की जरूरत नहीं है, सिंपल इंटरनेट केबल के थ्रू आप कनेक्टिविटी करेंगे, आरजे फोर्टी फाइव को यहाँ पे इन करेंगे तो डायरेक्ट आपका कैमरा चालू हो जाएगा, कोई पावर सप्लाई देने की जरूरत नहीं, क्योंकि यही आपका पावर सप्लाई है, यही स्विच आपका पावर सप्लाई के जैसा काम करता है। ये स्विच भी है और ये पावर स्विच, ये पावर सप्लाई भी मान के चलो। आईपी कैमरे में इसे poe switch को हमेशा पावर सप्लाई भी बोलते हैं, आया समझ में? तो जो poe switch है आपका ये वाला, ये 100 एमबीपीएस वाला poe switch है, ठीक है। अब जहां पे ज्यादा बैंडविड्थ, तो जहां पे ज्यादा कैमरे लगते हैं वहां पे ज्यादा बैंडविड्थ की जरूरत होती है, वहां पे आपको giga यूज करना है। giga switch 100 एमबीपीएस का देखिए यहाँ पे, और ये, ये 100 एमबीपीएस या 1000 एमबीपीएस, giga switch जो भी होता है आपका 1000 एमबीपीएस। देखिए यहाँ पे लिखा होगा 10 बाई 100 बाई 1000 एमबीपीएस। देखिए यहाँ पे इसका भी फोटो मैं डाल देता हूं, उसको भी चेक कर लीजिए। आप पॉज कर लेना थोड़ा सा वीडियो को ताकि आपको ये सभी चीजें समझ में आ जाए। और एक स्विच होता है जिसमें फाइबर का भी इन होता है, जहां पे आप फाइबर कनेक्टिविटी करते हैं, फाइबर वायर के थ्रू कनेक्टिविटी, कनेक्टिविटी करते हैं, तो वहां पे अपलिंक के जगह में सिंगल अपलिंक और सिंगल फाइबर भी आता है, उसका भी फोटो मैं डाल देता हूं, वो स्विच कैसा रहता है वो भी देख लीजिए आप। ज्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। फाइबर का भी जब हम, हमारा कभी इंस्टॉलेशन होगा तो मैं वीडियो बनाऊंगा बहुत अच्छे तरीके से, नहीं तो आप लोग कमेंट करिए कहीं आपको फाइबर वाला कनेक्टिविटी चाहिए तो फटाक से मैं बिना कहीं कैमरा लगाए हुए एक दो कैमरा लगा के मैं फाइबर की कनेक्टिविटी भी आपको समझा दूंगा आप लोग के लिए। तो आपको समझ में आ गया होगा normal switch और poe switch में क्या अंतर होता है। इनमें मेनली सिमिलैरिटी देखा जाए ये तीनों स्विच में तो तीनों नेटवर्किंग के लिए यूज होते हैं, ठीक है, चाहे normal switch हो, poe switch हो या ये स्विच हो, तीनों ही नेटवर्किंग के लिए यूज होते हैं, डेटा इनपुट आउटपुट के लिए यूज होता है।
तीनों ही, जैसे मान के चलो ये टीपी लिंक कंपनी का है, ये सीपी प्लस कंपनी का है। सीपी प्लस में भी आपको normal switch मिल जाएगा, poe switch मिल जाएगा, giga switch मिल जाएगा और फाइबर switch भी मिल जाएगा, ठीक है। वैसे ही टीपी लिंक हो गया, डी लिंक हो गया, आपका हिकविजन हो गया, सिक्योर आई हो गया, टेंडा हो गया, ऐसे तमाम कंपनियों में आपको हर एक प्रकार का switch आपको मिल जाएगा। ये भी इन सभी चीजों में कॉमन है। अब जो नॉर्मल जो switch है आपका, वो आपका मान के चलो ये जो switch है टीपी लिंक का, वो 500 से 600 का आता है। जो मेन डिफरेंस है इसमें रेट का भी है, ठीक है, प्राइस का भी। ये जो मान के चलो इसका जो प्राइसिंग है मैं इसको डाल देता हूं, आपको देखना अमेजन का एक स्क्रीन डाल देता हूं, इसका जितना प्राइसिंग है, इसकी ज्यादा प्राइसिंग नहीं है, उससे ज्यादा ये, ये 3 से 4 हजार रुपये का आता है। ये आपका जो नॉर्मल poe switch है। उसके बाद जो 8 पोर्ट का poe switch आएगा आपको giga का, वो और महंगा रहता है, ठीक है, उसका भी स्क्रीन डाल दिया हूं मैं। तो इसमें प्राइस वाइज बहुत महंगे होते हैं, ठीक है। ये 500 है तो ये जो 3 से 4 हजार रुपया का है। फिर giga switch आएगा 6 से 7 हजार रुपया का। तो प्राइस वाइज भी बहुत ही ज्यादा डिफरेंस है तीनों में। क्वालिटी वाइज तो डिफरेंस है ही सभी में। जो प्रॉब्लम है जैसे normal switch और giga switch में जो डिफरेंस क्या है, दोनों में जो मेन डिफरेंस है वो है एमबीपीएस का, दोनों में, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों में एमबीपीएस का डिफरेंस है, ठीक है। इसमें अपलिंक आता है, इसमें भी अपलिंक आता है। अपलिंक से क्या होता है मैं आपको दिखाता हूं। एक ठो मैं एक switch आपको निकाल के दिखाता हूं, ये देख लीजिए, ये वाला, ये 8 चैनल का giga, देखिए यहां पे लिखा हुआ है, ये है टू अपलिंक 100 एमबीपीएस, ये giga switch है 8 चैनल का। तो 8 चैनल का तो यहाँ पे, अ, खाने बने हुए देखिए 8 खाने, और यहाँ पे बाजू में 2 खाने बने हैं, ठीक है। तो यानी 2 अपलिंक है ये, और ये 8 कैमरों के लिए, यानी यहां से आप कैमरे को कनेक्टिविटी करेंगे 8 कैमरे, और मान के चलो बहुत सारे, बहुत सारे कैमरे लगाने तो बहुत सारे poe switch भी आपको लगाना रहेगा। तो मान के चलो एक poe switch के, मान के चलो 2 poe switch है आपका। एक ये भी switch को मैं निकाल के दिखाता हूं, normal switch को भी आपको। ये एक switch है, देखिए ये भी 2 अपलिंक वाला switch है, देखिए 2 अपलिंक वाला switch है, ये भी, ये भी 8 चैनल का switch है, ये नॉर्मल है, यानी 100 एमबीपीएस वाला switch है, और ये giga switch है, ठीक है। दोनों में अपलिंक है। मान के चलो दोनों को, ये 2 switch लगे मान के चलो हमारे प्रोजेक्ट में, तो दोनों switch को कनेक्ट करने के लिए आप अपलिंक का यूज करेंगे, ठीक है। कहीं आप, कहीं हमारे में अपलिंक नहीं रहेगा तो क्या होगा, नुकसान क्या है, हमारे कैमरे वाला जो पोर्ट है मेन, वो उससे हमें कनेक्टिविटी करना रहेगा, यानी कि आप एक, एक switch में सात ही कैमरा लगा पाओगे ऐसे में। आया समझ में? हेलो, आया समझ में क्या बोल रहा हूं मैं? कहीं अपलिंक नहीं रहेगा तो इन दोनों switch को कनेक्ट करने के लिए आपको कैमरे वाला ही पोर्ट को यूज करना रहेगा, तो आपका 8 पोर्ट के, 8 पोर्ट के poe switch में सिर्फ 7 ही कैमरा लगेगा, और जहां पे एक ही switch में 2 switch कनेक्ट होंगे, डीवीआर कनेक्ट होगा, एनवीआर कनेक्ट होगा, तो सिर्फ 6 कैमरा लगेगा। इसीलिए अपलिंक दिया रहता है, ताकि 8 चैनल में 2 अपलिंक रहा तो आप अपलिंक के थ्रू डीवीआर को और poe switch को कनेक्ट कर लो, और 8 पोर्ट जो आपका प्योर बचा हुआ है poe, poe, इसमें आप कैमरा लगा लो, यानी 8 के 8 कैमरे इसमें फिट हो जाएंगे।
उसके बाद इसमें switch भी कनेक्ट हो जाएगा और एनवीआर भी कनेक्ट होगा। ये ये सब चीजें कनेक्टिविटी मैं वीडियो में बताया हूं, उस वीडियो का लिंक मैं नीचे दे देता हूं, उसको चेक कर लेना, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो में बस इतना ही, सभी switch के बारे में मैं बहुत ही अच्छे से समझा दिया हूं। अब आपको दूसरा तीसरा वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं है। एक सिंगल वीडियो को बार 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 इसी वीडियो को आप देखोगे तो आपका normal switch क्या होता है, poe switch क्या होता है और giga switch क्या होता है, ये सब के बारे में आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। नहीं भी आया होगा, एक दो बार वीडियो को देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छे टॉपिक और भी अच्छे कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, और आपको करना है वीडियो को लाइक, लाइक करे बिना तो नहीं जाना है बॉस। जितने लोग देखोगे उतने लोग को लाइक करना है वीडियो। अरे यार वीडियो लाइक करने में बिल्कुल पैसा नहीं लगता है, अरे फ्री ऑफ कॉस्ट है। मैं ये भी नहीं बोलता हूं कि आप लाइक नहीं करते वीडियो को, आप भूल जाते हो, आप दूसरे किसी दूसरे वीडियो में चले जाते हो, आप भूल जाते हो। इसीलिए मैं याद दिला रहा हूं कि वीडियो को लाइक कर दो, बस लाइक करना बहुत जरूरी है। आप मेरे को, मेरे को पता है कि आप लाइक करोगे, इसलिए मैं बार बार बताता हूं वीडियो में कि वीडियो को लाइक कर दो। तो मुझे दीजिए इजाजत, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ। जय हिंद।